सो रिसेंटली मैंने कुछ bluetooth नेकबैंड के ऊपर काफी डिटेल वीडियोस बनाए थे, जैसे कि Mi neckband pro और boAt Rockerz 255 pro plus. और गाइस मैं बता दूं कि इस प्राइस रेंज में यानी टू थाउजेंड रुपीज में आपको OnePlus का Bullet Wireless Z Bass Edition भी मिल जाता है। तो उन वीडियोस पे बहुत सारे लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन था कि भाई हमें इनमें से कौन सा परचेस करना चाहिए, कौन सा बेस्ट है। तो आज की इस वीडियो में जो है मैं आप लोगों का ये कंफ्यूजन दूर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन सा ईयरफोन किस टाइप के लोगों के लिए परफेक्ट बैठता है, क्योंकि इन सारे Earphones में कुछ ना कुछ ऐसी खासियत है जो इन Earphones को स्पेशल बनाती है। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो पे हम लेके चलते हैं 850 लाइक का टारगेट। नीचे लाइक का बटन है, इसको प्रेस जरूर कर देना और अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल आइकन को भी दबा देना, क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेटिव और डिटेल वीडियो में लेकर आता रहता हूं। तो गाइस मेरा नाम है नमन, आप देख रहे हैं tech plus gadget YouTube channel. Let's get started. शुरुआत करते हैं बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन से। और यहाँ पे मुझे जो है OnePlus के नेकबैंड काफी हाई क्वालिटी के लगे हैं। उसका रीजन ये है कि भाई इसका जो सिलिकॉन रबर है नेकबैंड का वो काफी सॉफ्ट सा है, काफी पोर्टेबल सा है। इसको आप इजीली जो है पॉकेट वगैरह में डाल के रख सकते हो, बैग वगैरह में भी डाल के रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन अगर मैं बात करता हूं Xiaomi और Boat Rockerz के, तो यहाँ पे भी जो है आपको सिलिकॉन क्वालिटी मिल जाती है रबर की, लेकिन यहाँ पे थिकनेस वगैरह जो है मुझे प्रॉपरली नहीं लगी है। Boat में जो है आपको फ्लैट सा जो है नेकबैंड मिल जाता है, लेकिन जब इसको आप जो है नेक में पहनोगे तो ये प्रॉपरली शेप नहीं लेता है जितना आपको OnePlus में मिल जाता है। और वहीं अगर Mi neckband की बात करूं तो इसकी क्वालिटी आपको देखने में काफी सॉलिड लगेगी, लेकिन जब इसको आप पहनोगे तो आपको थोड़ा भारीपन सा लगेगा, क्योंकि काफी थिकनेस जो है आपको इसमें मिल जाती है। ओवरऑल मॉड्यूल्स की बात करूं तो तीनों में ही आपको प्लास्टिक क्वालिटी मिल जाती है, तो वहां पे आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन यहाँ पे वायर की क्वालिटी जो है वो मुझे Boat की ज्यादा बेटर लगती है, क्योंकि इसमें आपको फ्लैट सा वायर मिल जाता है जो लंबे टाइम तक चलता है, क्योंकि मैंने काफी यूज कर रखे हैं तो फ्लैट वायर की क्वालिटी जो है मुझे पर्सनली काफी बेटर लगती है। अगर मैं ईयरबड्स की बात करूं तो यहां पे Boat जो है काफी सॉलिड मेटेलिक डिजाइन में मिल जाते हैं, लेकिन ऑनेस्टली बताऊं तो मुझे इतना फर्क नहीं लगा है, क्योंकि प्लास्टिक की क्वालिटी के जो ईयरबड्स होते हैं वो ईयर में पहनने पे जो है काफी लाइट वेट लगते हैं। तो मेरे को वैसे टाइप के ईयरबड्स या फिर कह लो नेकबैंड पसंद है जो लाइट वेट हो, जो कि OnePlus के हैं। इसको जब आप अपने नेक पे पहनोगे तो आपको जो है भारीपन सा नहीं लगेगा। अगर आप जिमिंग कर रहे हो, एक्सरसाइज कर रहे हो, तब भी आप आराम से जो है इसको पहन के रख सकते हो। इवन आप यूज भी नहीं कर रहे हो, अगर आप जो है इसका मैग्नेट टच करके रख दोगे तो काफी लाइट वेट है, आपको पता भी नहीं पड़ेगा। तो बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन के मामले में OnePlus के ईयरबड्स को जो है मैं काफी अच्छी क्वालिटी मानूंगा। अब यहाँ पे अगर मैं बटन्स की बात करूं तो Xiaomi और OnePlus के नेकबैंड में आपको मॉड्यूल के अंदर ही volume up, volume down, play pause का बटन और मल्टी फंक्शन बटन मिलता है। लेकिन यहाँ पे जो Boat Rockerz हैं उसमें आपको अलग से जो है डेडिकेटेड मॉड्यूल दिया गया है, यहाँ पे आपको जो है ये तीनों बटन देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं बटन क्वालिटी की बात करूं तो यहाँ पे मुझे पर्सनली Boat के बटन जो है काफी टैक्टाइल लगे हैं, इनको प्रेस करने में काफी अच्छा फीडबैक आता है। OnePlus पे भी जो है आपको एक तरीके से समझ में तो आ जाएगा कि प्लस का कौन सा है, माइनस कौन सा है, लेकिन दबाने पे जो है वो अच्छा सा या फिर कह लो टैक्टाइल वाला फील नहीं आता है।
एमआई के वाले में जो है आपको अच्छे बटन्स मिल जाते हैं, लेकिन ओवरऑल जो है मुझे Boat के बटन्स काफी पसंद आए। अब अगर मैं डुअल पेयरिंग या फिर क्विक स्विच की बात करूं तो यहाँ पे आपको Boat रॉकर्स में जो है क्विक स्विच बटन दिया गया है, यानी कि आप जो है दो डिवाइसेस में एक साथ कनेक्ट कर सकते हो और अगर आपको स्विच भी करना है तो आप easily boat rockerz 255 pro plus से कर सकते हो। ये एक चीज मुझे काफी पसंद आई है। लेकिन OnePlus से जो है वो बटन हटा दिया गया है, क्योंकि इसका जो ओरिजिनल वर्जन था उसमें जो है ये बटन दिया हुआ था, लेकिन यहां से हटा दिया गया है। लेकिन इसको जो है आप दो डिवाइसेस में एक साथ कनेक्ट कर सकते हो। अगर आपको स्विच करना है तो फोन के थ्रू ही करना पड़ेगा, लेकिन ऐसी कोई भी फंक्शनैलिटी आपको मी के नेकबैंड में नहीं मिलती है। ये भी एक काफी डिसअपॉइंटमेंट मुझे लगा है, क्योंकि इस प्राइस रेंज में और अभी के टाइम में डुअल पेयरिंग जो है ऑप्शन होना काफी जरूरी है। वो चीज जो है आपको Mi neckband में मिस होती हुई मिल जाएगी। अब अगर मैं कनेक्टिविटी की बात करूं तो तीनों ही नेकबैंड में आपको Bluetooth 5.0 का वर्जन मिल जाता है और यहाँ पे कनेक्शन के मामले में मुझे ज्यादा प्रॉब्लम नहीं हुआ है। लेकिन अगर मैं परफेक्शन की बात करूं तो यहाँ पे OnePlus के नेकबैंड में मुझे काफी परफेक्ट कनेक्टिविटी मिली है। दोनों ही नेकबैंड में जो है बाकी के जो Xiaomi का है और Boat में है वो कभी-कभी मुझे ऐसा लगा है कि अगर फोन ज्यादा दूर रख रहा हूं या फिर कभी-कभी पॉकेट में रखने पे जो है डिस्टॉर्ट हो जाता है। स्पेशली मैंने कॉलिंग के टाइम पे थोड़ा सा फील किया है, लेकिन ऐसी थोड़ी प्रॉब्लम भी जो है आपको OnePlus के नेकबैंड में नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे कनेक्टिविटी के मामले में तीनों ही को जो है मैं एक जैसा मानूंगा, बट OnePlus को थोड़ा अच्छा मानूंगा। तो अब बात कर लेते हैं साउंड क्वालिटी के बारे में, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे काफी ईजी वे में मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। तो ऐसे लोग जिनको काफी लाउड साउंड चाहिए, जिनको काफी पंची सा बेस चाहिए, तो Boat रॉकर्स जो है आपके लिए बने हुए हैं। यहाँ पे आपको काफी पंची सा बेस मिल जाता है। ट्रेबल की क्वालिटी जो है इतनी अच्छी नहीं मिलेगी क्योंकि बेस काफी हाई मिलता है। इस ईयरफोन को जो है मैं जब भी यूज करता हूं तो 100% वॉल्यूम पे यूज कर ही नहीं पाता हूं, क्योंकि यूज कर रहा हूं तो काफी ज्यादा जो है एक तरीके से ईयर में प्रेशर क्रिएट होता है, तो मैं 60-70% वॉल्यूम पे ही जो है इन ईयरफोन्स को यूज कर लेता हूं। अब Mi neckband Pro के साउंड सिग्नेचर की बात कर लेते हैं, तो इसके भी क्वालिटी जो है मुझे एक तरीके से Boat रॉकर्स की तरह ही लगी है, यानी कि वही हाई बेस आपको इसमें मिल जाते हैं। ट्रेबल की क्वालिटी बेस के कारण जो है थोड़ी कम हो जाती है। वोकल्स जो है इसमें मुझे थोड़े से अच्छे नहीं लगे हैं। ऑनेस्टली बताऊं, जब मैं मूवीज वगैरह देख रहा हूं तो उस टाइम पे जो डायलॉग डिलीवरी वगैरह हो रही है उसमें भी काफी ज्यादा बेस ये क्रिएट कर देता है, जिस कारण ओवरऑल एक्सपीरियंस जो है वो मुझे थोड़ा सा ऐसा खराब सा लगा है। तो अगर आप मूवीज वगैरह देखोगे इसको पहन के तो आपको जो है अराउंड 30-40% पे जो है वॉल्यूम करना पड़ेगा, जो मेरे हिसाब से एक कमी मुझे इन Earphones में लगी है। लेकिन अगर आप ऐसे हैं जिनको काफी म्यूजिक सुनना पसंद है, जिमिंग के टाइम पे काफी लाउड साउंड सुनना पसंद है, बेस वाले साउंड सुनना पसंद है, तो आप जो है Mi neckband को परचेस कर सकते हो। अब बारी आती है OnePlus के नेकबैंड की। तो भाई देखो, इस नेकबैंड को जो है मैं नंबर वन मानूंगा इन तीनों में से, क्योंकि यहाँ पे आपको ओवरऑल साउंड क्वालिटी काफी बैलेंस मिल जाती है। इसमें जो बेस एक तरीके से वर्ड यूज किया गया है वो इसलिए किया गया है क्योंकि इसका जो पुराना वर्जन था उसमें बेस की कमी थी, लेकिन यहाँ पे बेस जो है काफी अच्छा दे दिया गया है। इसमें आपको काफी परफेक्ट सा जो एक तरीके से बेस मिलता है। तो अगर आप वोकल्स की बात कर रहे हैं या फिर अगर आप जो एक तरीके से काफी ईडीएम या फिर पॉप सॉन्ग सुनते हैं वहां पे भी आपको काफी अच्छा बेस मिल जाता है। ट्रेबल की क्वालिटी भी जो है इसमें मुझे काफी बैलेंस लगी है। लाउडनेस I know इसकी जो है इतनी ज्यादा नहीं है जितनी आपको बाकी दो Earphones में मिल जाएगी, लेकिन ये आपके ऑडियो एक्सपीरियंस को खराब नहीं करेगा, चाहे आप म्यूजिक सुन रहे हो या फिर अगर आप मूवीज वगैरह देख रहे हो। तो ओवरऑल साउंड क्वालिटी के मामले में मैं OnePlus के इन बेस एडिशन को जो है काफी अच्छा मानूंगा। अब अगर ऑडियो कोडेक की बात करें तो तीनों में ही आपको एक जैसे ऑडियो कोडेक मिल जाते हैं। एक जो चीज यहाँ पे Boat में आपको ध्यान रखनी है, जो वो लोग काफी ज्यादा एडवर्टाइज कर रहे हैं, बॉक्स में भी लिखा है कि एपीटीएक्स कोडेक का सपोर्ट मिलता है, पर ऐसा कुछ नहीं है। मैंने बहुत सारे फोन्स में ट्राई करके देखा है, किसी में भी एपीटीएक्स का सपोर्ट नहीं बता रहा है। तो तीनों में आपको एक जैसे ही कोडेक मिल जाते हैं। ये तो हो गई साउंड क्वालिटी की बात, लेकिन एक चीज मैं बता दूं कि आपको Mi neckband में एएनसी का सपोर्ट मिलता है, यानी एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन आपको मिल जाती है। और भाई ये एक चीज जो है काफी ज्यादा एक तरीके से हाईलाइटेड फीचर है Mi neckband का। दो हजार रुपए में ये पहला नेकबैंड है जो आपको अभी के टाइम पे एएनसी दे रहा है। एएनसी की क्वालिटी की बात करूं तो मैं एकदम आउट ऑफ द वर्ल्ड या फिर बहुत ही ज्यादा बेस्ट नहीं बोलूंगा। प्राइस के हिसाब से जो है आपको अच्छी क्वालिटी मिल जाती है, लेकिन एक तरीके से ये कि अगर आप बैठे हुए हो और आपके आसपास में काफी ज्यादा साउंड हो रहा है, उस चीज को ये इतना कैंसिल नहीं करता है। इवन फैन जो है फुल स्पीड में घूम रहा है तब भी जो है उसको इतना कैंसिल नहीं करता है। तो अगर आपको टू थाउजेंड रुपीज में थोड़ा एएनसी का एक्सपीरियंस चाहिए, एक्सपोजर चाहिए, तो आप इन Earphones को परचेस कर सकते हो, लेकिन बेस्ट क्वालिटी की उम्मीद आप बिल्कुल भी मत रखना। अब कॉल क्वालिटी की बात कर लेते हैं, तो तीनों के सैंपल्स मैं आप लोगों को पहले सुना देता हूं, वो आप पहले सुन के आइए, उसके बाद जो है मैं अपना ओपिनियन देता हूं।
तो गाइज अभी आप जो ये साउंड सुन रहे हो वो डायरेक्टली ईयरफोन के माइक के थ्रू ही सुन रहे हो। मैंने अपने आप के दूसरे नंबर पे ऑन कर दिया है ताकि मैं आप लोगों को बता सकूं कि आपकी आवाज कैसी रिसीवर एंड पे जाएगी, बाहर के एनवायरनमेंट में या इसके माइक के थ्रू आपको कैसी आवाज आएगी। सीवीसी नॉइस कैंसिलेशन के साथ में आता है, तब इन Earphones को जब आप पहनोगे तो आपको थोड़ा सा बाहर का कम सुनाई देगा। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही जो है ब्लैकआउट हो रहा है, ऐसा नहीं है।
तो आप साउंड सुन रहे हो वो इसके माइक के थ्रू आ रही है। मैंने अपने दूसरे नंबर पे कॉल कर दिया और वहां पे जो है कॉल रिकॉर्डिंग ऑप्शन इनेबल कर दिया ताकि मैं आप लोगों को बता सकूं कि आपकी आवाज इसके माइक के थ्रू कैसी जाएगी रिसीवर एंड पे।
कॉल क्वालिटी आप लोगों ने सुनी है, प्लीज आपका क्या ओपिनियन है कमेंट करके मुझे जरूर बताना। अगर मैं अपने फाइनल वर्डिक्ट्स बताऊं तो देखो यहाँ पे रैंक वाइज अगर मैं बात करता हूं तो मुझे सबसे अच्छी ऑडियो क्वालिटी जो है वो मुझे Mi neckband की लगी है, उसके बाद मुझे OnePlus की लगी है और उसके बाद मुझे Boat Rockerz की लगी है। Mi neckband Pro background noise को ज्यादा कैंसिल कर रहा है, ये एक चीज मुझे इसमें काफी पसंद आई है। OnePlus में भी बैकग्राउंड नॉइस कैंसिल हो जाती है लेकिन इतनी ज्यादा नहीं होती जितने Mi के नेकबैंड में हो रही है। और यहाँ पे Boat की मुझे साउंड क्वालिटी लाइक ऑडियो जो है एक तरीके से जो आपकी जा रही है वो लाउडनेस जो है ज्यादा चली जाती है, लेकिन बैकग्राउंड नॉइस को इतनी ज्यादा कैंसिल नहीं करता है। तो ऑडियो या फिर कह लो कॉल क्वालिटी के मामले में मैं Mi neckband को जो है काफी अच्छा मानूंगा, लेकिन OnePlus में भी इतनी कोई ज्यादा बेकार मुझे नहीं लगी है। अब लेटेंसी की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पे भी जो है मैंने काफी अच्छे तरीके से टेस्ट आउट किया है। सबसे पहले आप सैंपल सुनिए, उसके बाद हम आगे बात करते हैं।
तो यहाँ पे आप लोगों ने लेटेंसी टेस्ट तीनों की ही सुन ली है, आपके क्या थॉट्स है वो कमेंट में बता देना। अगर मैं अपना ओपिनियन दूं तो यहाँ पे मैं क्लियरली बोलूंगा कि OnePlus जो है नेकबैंड में आपको काफी अच्छी लो लेटेंसी मिल जाती है, आप इजीली गेम जो है खेल सकते हो। अब इसके लिए जो है आपको जरूरी नहीं है कि आपके पास OnePlus का ही फोन हो, आप नॉन OnePlus में भी जो है कनेक्ट करके जो है खेल सकते हो। अगर हाँ आपके पास अगर OnePlus का फोन है तो अब तो आपको बहुत ही एक तरीके से जीरो लेटेंसी में मानूंगा, फेनेटिक मोड उसमें मिल जाता है। लेकिन अगर OnePlus का फोन नहीं है तब भी आप इजीली अच्छे से गेम खेल सकते हो। लेकिन अगर मैं बात करता हूं boat rockerz की, तो यहां पे भी जो है आपको काफी अच्छी लेटेंसी मिल जाती है। इसमें जो है मेरे को इतनी उम्मीद नहीं थी, लेकिन जब मैंने टेस्ट आउट किया, बहुत सारे गेम्स खेले, उसके बाद मैंने जो है अच्छे से अपना ओपिनियन दे रहा हूं कि इसमें लो लेटेंसी काफी अच्छी मिल जाती है। Boat काफी अच्छा काम कर रहा है लेटेंसी के मामले में, और वहीं पे मी में जो है आपको लेटेंसी ज्यादा मिल जाती है। तो मी जो है एक तरीके से गेमिंग के लिए तो मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगा। तीनों ही नेकबैंड जो है वाटर रेजिस्टेंस के साथ में आते हैं, तो अगर आप जिमिंग करते हैं, रनिंग करते हैं और आपको काफी स्वेट आता है तो आपको प्रॉब्लम नहीं लेनी है, काफी अच्छे से ये झेल जाएंगे। लेकिन हाँ, अगर आप बारिश में इन तीनों को लेके जा रहे हो तो मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि ये वाटर रेजिस्टेंस है, वाटर प्रूफ नहीं है। तो अब अगर मेरे फाइनल वर्डिक्ट्स की बात करें कि इन तीनों में से आपको किसको परचेस करना चाहिए, तो देखो अगर मैं अपने ओपिनियन दूं, अगर मैं होता तो मैं OnePlus के नेकबैंड को परचेस करता, क्योंकि मुझे जो है एक तरीके से पोर्टेबिलिटी काफी पसंद है, मुझे लाइट वेट जो है काफी पसंद है, और इसमें जो साउंड सिग्नेचर आपको मिलता है वो इन दोनों के कंपैरिजन में काफी जबरदस्त मिल जाता है। लेकिन Mi neckband Pro का प्राइस एटीन हंड्रेड रुपीज है, इन दोनों ही ईयरफोन से जो है टू हंड्रेड रुपीज कम है। और यहाँ पे Boat की अगर मैं बात करूं तो लॉन्च के टाइम पे इसका प्राइस फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज था, लेकिन अभी के टाइम पे boAt Rockerz two fifty five pro plus two thousand rupees के मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से टू थाउजेंड रुपीज में Boat लेना जो है वर्थ नहीं है। लेकिन सेल में चल के अगर आपको ये पंद्रह सौ रुपए में मिले कभी तो आप परचेस कर लेना, काफी अच्छी डील होगी। तो यहाँ पे एक जो चीज फाइनल वर्डिक्ट फिर से बोलूं तो भाई दो हजार रुपए में अगर आपको लेना है तो आप OnePlus के इन Earphones को परचेस कर दो, आपको काफी बैलेंस साउंड मिलेगा, काफी अच्छी क्वालिटी मिल जाएगी। तो भाई इन सबकी जो है आपको Best Buying लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से जाके चेकआउट कर लो कि आपको क्या प्राइस मिल रहा है, क्योंकि प्राइस जो है चेंज होते रहते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाना। स्टार्टिंग में जो लाइक का टारगेट दिया था वो जरूर पूरा कर देना, और अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो गाइस सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को भी दबा देना, क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेटिव और डिटेल वीडियो में लेकर आता रहता हूं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and peace.